पहली बार हिंदुस्ताइन की हिस्ट्री में जन्ता से स्टेट्स छीने गए हैं जंबू कश्मीर लदाग से आपने पहली बार स्टेट्स छीना है मनिपूर को मनिपूर को आपने सिविल वार में डुबा दिया है मनिपूर को आपने और आपकी योजनाओने आपकी politics ने जला दिया है और आज तक हिंदुस्तान के प्रधानमंतुर्य मनिपूर नहीं गए ऐसा लगता है कि मनिपूर नहीं प्रदेश नहीं है प्रधानमंत्री के लिए मनिपूर स्टेट ही नहीं है मनिपूर में civil war हो यह नहीं रही है और एक बार बियान दिया हमने मतलब pressure लगाया हम गए हमने प्रणान मंत्री से कहा एक message दे दीजिए मनिपूर चले जाए जनता के वाँ रक्षा कीजिए मैं हुआ गया कुकेज और मेटे इससे दोनों से मिला आज तक नहीं answer नहीं मिलेगा मिल नहीं सकता मनिपूर इनके लिए हिंदुस्तान का प्रदेश ही नहीं है मनिपूर है ही नहीं मनिपूर ही नहीं ना home minister के लिए ना प्रणान मंत्री के लिए एक्जिस्ट नहीं करता वो है ही नहीं ना प्रधानमंती जाएंगे बोलेंगे कुछ नहीं जैसे कुछ नहीं हुआ वहां पे मैं रिलीफ कैम्प में गया एक औरत कापती हुई रोती हुई मुझे कहती है कि मैंने अपने आखों के सामने हाँ मैं औरतों की बात कर सकता हूँ मैं कर सकता हूँ आप अपने संगठन में महिलाओं को नहीं गाते हो मगर मैं औरतों की बात कर सकता हूँ मुझे कहती है मैंने अपने आखों के सामने मेरे आखों के सामने मेरे बच्चे को गोली मारी गई मैं भागना नहीं चाहती थी मैं मरना चाहती थी उसके साथ मरना चाहती थी मुझे घसीट के वहां से ले गई और फिर मेरे मेरे को अपने बच्चे की फोटो दिखाती कापती हुई ऐसे फोटो दिखाती यह आपकी योजनाओं का नतीजा है आपको शर्मानी चाहिए एक दिन प्रधान मंत्री आठ बजे कहते हैं पता नहीं फाइन ट्यूनिंग हो गई भगवान के साथ